हाय गुड मॉर्निंग सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वणकम एंड जय हिंद। केसेस बढ़ रहे हैं, लगातार बढ़ रहे हैं, लेकिन मैं आपके लिए कुछ इन्हीं खबरों में से, इन ख़राब खबरों में से कुछ अच्छी खबर निकाल के लाया हूँ। शायद यही मुझे करना चाहिए कि ख़राब खबरों में से अच्छी खबर कैसे निकाली जाए। जैसे कि मैंने पहले भी बोला था कि अभी केसेस बढ़ेंगे और अभी पीक जो है वो आ, मुझे नहीं लगता कि पंद्रह अप्रैल से पहले पीक आ पाएगा। एक्टिव केसेस करीब करीब बीस हज़ार तक जा चुके हैं भारत में और आज जो केसेस आए हैं करीब करीब चार हज़ार के आसपास केसेस आए हैं। केसेस बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है और चार डेथ हुई हैं। लेकिन खुशखबरी क्या है वो भी बताता हूँ। पहले बता दूँ कि जो स्टेट्स जहाँ पे सबसे ज़्यादा केसेस आए हैं वो केरला करीब करीब नौ सौ के आसपास केसेस आए हैं और उसके बाद महाराष्ट्र में सात सौ के आसपास केसेस हैं। दिल्ली चार सौ क्रॉस कर गया। दिल्ली की बात अभी बताऊँगा आपको। और इसके अलावा तमिलनाडु, कर्नाटका, लेकिन नॉर्थ में देखें तो गुजरात नॉर्थ में तो नहीं है, लेकिन हिमाचल प्रदेश और इसके बाद गुजरात, यहाँ पे स्थिति थोड़ी ज़्यादा ख़राब है। ख़राब नहीं बोलूँगा कि केसेस के नंबर्स के हिसाब से ख़राब है और शायद ये टेस्ट होने ना भी शुरू होते अगर एच थ्री एन टू ना होता तो एनीवेज अब केसेस बढ़ रहे हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, नई वेव आ चुकी है, इसमें कोई डाउट नहीं है। अच्छी खबर क्या है? अच्छी खबर दिल्ली से रिलेटेड है और यही खबर शायद पूरे भारत की भी है। दिल्ली में 400 केसेस आए हैं जो पिछले छः सात महीनों में सबसे ज़्यादा केसेस हैं और करीब हमारा पॉजिटिविटी रेट चौदह परसेंट से ऊपर जा चुका है। फिर भी मैं कह रहा हूँ ये अच्छी खबर है। क्यों है अच्छी खबर? ठीक है, ये भी तो जान लो अच्छी खबर क्यों है। <laughs> डॉक्टर कालरा बता तो रहे नहीं, बोले जा रहे हैं अच्छी खबर है, अच्छी खबर है। हाँ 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 हाँ। अभी तक जो तीन चार डेथ हुई हैं दिल्ली में पिछले कुछ दिनों में, अब जो हॉस्पिटल वाले लिख के दे रहे हैं, पहले क्या होता था कि पहले कोविड की डेथ में मान लिया जाता था कि ये कोविड से डेथ हुई है, लेकिन अब हॉस्पिटल के बुलेटिन पे लिखा होता है कोविड रिलेटेड डेथ, मतलब अभी तक जो डेथ हुई वो बहुत ज़्यादा सीरियस पेशेंट थे, सीरियस कोमॉर्बिड वाले पेशेंट थे, मतलब जिनको जाना ही था। कोविड सिर्फ एक इंसिडेंटल फाइंडिंग थी। तो कोविड एक इंसिडेंटल फाइंडिंग थी सिर्फ, कि एक बहाना था, सिर्फ नाम था कोविड का, जबकि उन्होंने शायद वैसे भी जाना था। तो यही एक खुशखबरी है, मतलब ये कि ज़्यादातर पेशेंट बहुत हल्के फुल्के सिम्टम्स के हैं, माइल्ड सिम्टम्स के हैं और अभी तक आ, शायद जो डेथ का आंकड़ा है वो ज़्यादातर मुझे लगता है कि सीरियस या बहुत ही ओल्ड एज, जिनमें कि शायद अगर कोविड ना भी होता तो भी डेथ होनी शायद सुनिश्चित थी, ऐसे केसेस हैं। कोविड एक इंसिडेंटल फाइंडिंग बन के रह गया। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यही है कि कोविड एक नाम नॉर्मल वायरस की तरह ही बिहेव कर रहा है और आपको कहीं ना कहीं एक इम्यूनिटी प्रदान करके ही जाएगा।
देखो, मैं सीधे सीधे बोलता हूँ, आप एक मेरी बात सुनो, आप वैक्सीन लगवाते हो, वैक्सीन से भी तीन चार दिन तक आपको फीवर होता है, दर्द वर्दे होती हैं, सब कुछ होता है, ठीक है। तो ये समझ लो कि ये वैक्सीन ही लगी है आपको एक, ये जो फीवर आ रहा है ये कुदरत ने, ऊपर वाले ने एक वैक्सीन ठोक दी है आपको, और फिर आपको छः महीने, आठ महीने, साल भर की इम्यूनिटी इस नेचुरल इम्यूनिटी से आपको मिल सकती है, ऐसा मुझे लगता है। और ओमिक्रॉन की जब वेव, ओमिक्रॉन जब नया नया आया था बेचारा मार्केट में, तभी मैंने ये बोला था कि ये आपको नेचुरल इम्यून बूस्टर देने आ रहा है, घबराइएगा मत। तो ये आज का जो वायरस है, जो अभी वन पॉइंट वन सिक्स है, तो ये भी वही काम कर रहा है कि आपको एक नेचुरल इम्यूनिटी देने आ रहा है। और सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ क्या है कि पेशेंट हार्डली चार पाँच दिन में ठीक हो रहे हैं। तो जो वैक्सीन के side effect, immediate side effect होते हैं, वो भी चार पाँच दिन में ठीक हो जाते हैं। क्रोसिन खा लिए, खा ली, यहाँ पे भी सेम ही है। तो ये ऊपर वाला अपनी वैक्सीन ठोके जा रहा है, आप ठुकवाए जाओ, प्रभु के गुण गाए जाओ, तो डरने की कोई बात है नहीं। केसेस अभी बढ़ेंगे, केसेस आज बीस हज़ार एक्टिव केसेस हैं तो बढ़ के पचास हज़ार भी हो सकते हैं, एक लाख भी जा सकते हैं, कोई कुछ नहीं पता। तो मुझे लगता है कि शायद पिछले एक महीने से जो चल रहा था प्रोग्राम, उसमें कब कोविड हो गया, कब शुरुआत हो गई, कब ये ख़त्म हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो एक तरह का महोत्सव है कोविड महोत्सव, है ना, चलता है, ये चलता रहेगा हर एक साल में एक बार। और सरकार कह रही कि बूस्टर लगवाएं, सर अगर बूस्टर लगवाएं तो ये क्या है जो अभी लग रहा है कोविड का, जो भगवान जो ये लग, ठोक रहा है आपको, ये क्या है? क्या ये बूस्टर नहीं है? ये भी बूस्टर ही है। <laughs> बाकी रही बात बूस्टर की, तो जिसको लगवानी है वो लगवाए, बाकी जाके अपनी भैंस चराए। Thank you very much. आपका अपना मुन्ना भाई एमबीबीएस। तो जाती हूँ मैं, आप बोलो ना, जल्दी है क्या? तो बस संडे है, जाने दो यार, चलो चलो, thank you very much, bye, शुक्रिया। सब्सक्राइब नहीं करते यार तुम लोग, करो ना, इतने प्यार से बोलो, करो ना।